आज मैं इस tv को एक कस्टमर के रूम में रिपेयर करना है। ये एलजी का tv है। इसमें प्रॉब्लम है कि इसमें धुंधला धुंधला पिक्चर आ रहा है और ब्लैक पिक्चर आ रहा है। इसके लिए इसका crt बेस ही प्रॉब्लम है, तो crt बेस चेंज करके देखते हैं क्या होता है। हेलो व्यूअर्स, जो नए नए मैकेनिक है उसके लिए बता रहा हूँ कि इस crt बेस को अच्छी तरह से खोलना, नहीं तो इसका crt टूट जाएगा। तो मैं इस crt बेस को खोल रहा हूँ। खोलने के बाद ये पुराना crt बेस उठा के नया crt बेस लगाएंगे। ये देखो दोस्तों, ये पुराना crt बेस पूरी तरह से सही तरीके से खोल लिया हूँ और इसके बदले में और एक नया crt बेस लगाएंगे। हेलो भैया, आप लोग देख सकते हैं पुराना खोल लिया पूरी तरह से, और ये मेरे पास नया crt बेस नहीं था, लेकिन एक पुराना था वो सही थे, वही crt बेस में लगा रहा हूँ। और उसके बाद देखते हैं जो पिक्चर सही होता है कि नहीं।
कर दीजिए।
इस crt बेस लगाने के बाद सभी बेस के पिन में सही तरीके से सोल्डरिंग कर लेना चाहिए, तभी पिक्चर बढ़िया आएगा। आप देखो अच्छी तरह से सोल्डरिंग कर लिया हूँ, आप लोग देख सकते हैं ये सोल्डरिंग हो गया। और मैं अभी इस सोल्डरिंग के बाद इसका जो फोकस तार है ई एस टी का, इस बेस में लगाना पड़ेगा। फोकस तार लगाने के बाद crt बेस फिर से पिक्चर ट्यूब में लगाएंगे।
এবার এই যে।
crt बेस पूरी तरह से लगा लिया हूँ। इसके बाद ये इसका एसी केबल है, इसको लाइन देख के देखते हैं tv में पिक्चर आया है कि नहीं। हाँ दोस्तों, अभी देख रहे हैं आप पिक्चर tv पूरी तरह से सही हो गया, पिक्चर भी बढ़िया आ रहा है इसमें। और इसी तरह के नॉलेजेबल कोई वीडियो देखना चाहते हो तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन को हम बजा के इसके नोटिफिकेशन के लिए ऑल को प्रेस कीजिए। धन्यवाद।
अरे बस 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 अमोल, खाने के बीच में इतना पानी नहीं पीते, खाना खाने के थोड़ी देर के बाद पीते हैं। आया समझ में?
पिक्चर सही हो गया है अभी,
जल्दी से ये सारा खाना खत्म कर लो, चलो।
ज़बरदस्त पिक्चर है ये, फॉल्ट ओके। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल बटन को बजा के इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। इस तरह का तरह तरह वीडियो पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
देखा आप सबने, अमोल कितना गुड बॉय है।